एक आइलैंड में सौ लोग फंस गए थे। वो आइलैंड समुंदर के एकदम बीच में था, इसलिए निकलने के चांसेस बहुत ही कम थे। इसीलिए उन लोगों ने आशा की कि कोई आएगा और उन्हें लेके जाएगा। एक हफ्ता बीता, फिर एक महीना, फिर कुछ महीने बीते, लेकिन कोई भी नहीं आया। निन्यानवे लोगों ने हार मान ली, लेकिन उनमें से एक था जिसने तभी भी हार नहीं मानी। लेकिन अब किसी दूसरे के ऊपर आशा नहीं करिए, उसने खुद मेहनत की और वो जंगल में चला गया। जंगल में जाके उसने लकड़ियाँ कलेक्ट की। जो बाकी लोग थे उन्होंने ये देखा और देख के बहुत हैरान हो गए। कुछ देर तक तो उन्हें कुछ समझ में नहीं आया और फिर क्योंकि उन्हें ये चीज़ समझ में नहीं आ रही थी, इसलिए उन्होंने इस आदमी को पागल घोषित कर दिया। लेकिन उस आदमी ने किसी की नहीं सुनी और वो लकड़ियाँ कलेक्ट करता गया। कुछ दिनों बाद एक मीटिंग हुई और दल ने डिसाइड किया कि उस आदमी को खाना नहीं दिया जाएगा। फिर भी उस ग्रुप में उस आदमी के दो दोस्त बने थे, उन दोनों दोस्त ने उसको खाना दिया। आखिर में बहुत दिनों के मेहनत के बाद एक राफ्ट बन के तैयार हो गया। अब क्योंकि मुश्किल के समय में उन दोनों दोस्त ने उस आदमी की मदद की थी, इसलिए उसने उनको ऑफर किया कि तुम मेरे साथ चलोगे। पहले दोस्त ने मना कर दिया, लेकिन दूसरे दोस्त ने कहा कि मैं तुम्हारे साथ कहीं पर भी चलूंगा। बाकी लोगों ने फिर भी ये नहीं माना कि वो कभी भी मॉडर्न सोसाइटी तक पहुंच पाएगा। इतनी मेहनत करने के बाद जब आपको ताने सुनने को मिले तो बहुत बुरा लगता है और उसे भी बुरा लगा। फिर भी उसने हार नहीं मानी और वो राफ्ट लेके चला गया। आखिर में अपने डेस्टिनेशन तक पहुंच ही गया। उसने हार्ड वर्क, स्मार्ट वर्क और परसिस्टेंस का एक बहुत ही बड़ा मिसाल खड़ा कर दिया। अब मेरा प्रश्न यही है कि आप क्या वो पागल है या फिर उस पागल के पहले दोस्त है या फिर दूसरे दोस्त है या फिर उन नॉर्मल लोगों में से है जो कि चीजों को सिर्फ स्केप्टिकली देखना जानते हैं। एक बार अच्छे से सोचना और इस प्रश्न का उत्तर मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर देना। मैं इस चैनल पे इसी तरीके की इंफॉर्मेटिव चीज़ें आपको बताता रहता हूँ, इसलिए आपको अगर ये story पसंद आई है तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को क्लिक करना मत भूलिएगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।